नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study Funda में एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं लेक्चर नंबर 16 के बारे में दोस्तों, जो कि है आपका ganga river system के ऊपर। ये वीडियो mapping series की पूरी जो प्लेलिस्ट आप देखोगे उसकी one of the most important video होने वाली है दोस्तों, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे ganga river system के बारे में, जिसके अंदर सारी की सारी ट्रिब्यूटरी जो ganga river की हैं, इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज, उनको हम डिस्कस करेंगे। उन ट्रिब्यूटरीज के ऊपर कौन कौन से इंपॉर्टेंट डैम्स है दोस्तों, उनके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। और इसी के रिगार्डिंग आपके जितने भी आपके UPSC एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन आए या State PCS के अंदर क्वेश्चन आए हैं, उनको भी हम डिस्कस करेंगे। रफली अराउंड इस टॉपिक से अगर आप पीवाईक्यूज की अगर बात करूं मैं, यहाँ पे आपको 80 से लेकर 100 क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे दोस्तों। बट उन सभी क्वेश्चंस में से क्यूरेट करके हमने रफली अराउंड 30 टू 35 क्वेश्चंस को निकाला है और इस वीडियो के अंदर जो है डाला है दोस्तों। रीजन बीइंग सेम क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी ट्रिब्यूटरी ganga river की नहीं है। अब वही क्वेश्चन आप 5 बार सोल्व करो या 10 बार सोल्व करो, आंसर उसका सेम रहेगा दोस्तों। तो ये जो 35 क्वेश्चन है ये आपको थोड़े से यूनिक देखने को मिलेंगे, इसलिए इन क्वेश्चंस को जो है चूज किया गया है दोस्तों। वीडियो स्टार्ट करने से पहले उन लोगों को बताना चाहूंगा दोस्तों जो पहली बार ganga river system की वीडियो देख रहे हैं, ये जो बुक है आपके सामने मैपिंग मेड फन, ये जितने भी लेक्चर्स आप देखें आपने अभी तक या फिर आप आने वाले टाइम में जो देखोगे mapping series 2.0 के नाम से, वो सभी लेक्चर इस मैपिंग बुक के बेस पे है दोस्तों। ये देख सकते हो बहुत ही कलरफुल ब्यूटीफुल सी बुक है, इसी के अंदर से मैप निकाल निकाल के हमने पूरी की पूरी मैपिंग सीरीज दोस्तों बनाई है। ये बुक अवेलेबल है Flipkart पे, अमेजन के ऊपर, आप वहाँ से जाके परचेज कर सकते हो। ऑफलाइन मार्केट में अगर आपको चाहिए तो दिल्ली के अंदर मुखर्जी नगर में अवेलेबल है और ऑल राजेंद्र नगर में अवेलेबल है, और बहुत जल्दी बहुत जल्दी जो है पूरे इंडिया में जो है बुक अवेलेबल होने वाली है। ये अनाउंसमेंट मैं आज इस वीडियो में करना चाहता हूँ दोस्तों। चलिए शुरुआत करते हैं ganga river system के बारे में। ये है पूरा आपका ganga river system का मैप, जिसके अंदर हम मेन मेन जितने भी इसकी रिवर्स है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए दोस्तों, ये पूरी मैपिंग सीरीज जो है, इस पूरी सीरीज का जो एजेंडा है वो ये है कि आपको हमें ज्योग्राफर नहीं बनाना है, सिर्फ आपके जो एग्जाम में क्वेश्चन आए आपको मुझे इतना सिखाना है कि कोई भी क्वेश्चन आपका आए वो क्वेश्चन आप इजीली जो है सोल्व करो। और पूरी सीरीज देखने के बाद ज़्यादा नहीं कहूँगा, एटलीस्ट 80 टू 90% क्वेश्चन आप गारंटीड दोस्तों सोल्व करके आओगे एग्जाम के अंदर, ये मेरा प्रॉमिस है, क्योंकि इतनी डिटेल में हमने चीज़ों को डिस्कस यहाँ पे किया है पूरी मैपिंग सीरीज के अंदर। और बहुत सारे टॉपिक जो आपके इंटरलिंक्ड है, जैसे हमने पहले किसी वीडियो में किसी चीज़ के बारे में बात की है तो वो जो चीज़ है अगेन रिपीट होगी किसी न किसी लेक्चर के अंदर, तो रिवीजन भी आपकी काइंड ऑफ साथ के साथ होती रहेगी दोस्तों, ठीक है। तो ये है आपकी रिवर, जैसे कि आपकी yamuna रिवर है, Ram ganga, गोमती, गंडक, घाघरा, कोसी, चंबल रिवर, बानस, सिंध, बेतवा, केन, सोन, हुगली, दामोदर, महानंदा, ये सब जो है आपकी ganga river की ट्रिब्यूटरीज हैं दोस्तों। तो इन्हीं को जो है हम एक एक करके डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा बड़ा लेक्चर हो सकता है, प्लीज एंड तक इसको पूरा देखना, but I I will make sure कि सारी की सारी चीज़ें आपको याद हो जाए, ठीक है। सबसे पहले ganga river की जब हम बात करते हैं दोस्तों, तो ऐसा नहीं है कि जहाँ से गंगा को रीजन होता है वहीं से उसका नाम गंगा हो जाता है दोस्तों, ऐसा नहीं। अलग अलग रिवर्स आके अलग अलग जगह मिलती हैं, तब जाके एक रिवर निकलती है, आप इसको हम बोलते हैं ganga river. वो जो अलग अलग रिवर्स हैं वो उत्तराखंड में आपको देखने को मिले, काफ़ी सारी रिवर्स हैं, बट उनमें से दो प्रोमिनेंट रिवर हैं जिससे गंगा बनती है। उन रिवर का नाम है आपका भागीरथी रिवर और Alaknanda river. Alaknanda river is very very important river, क्योंकि इसी रिवर के अंदर काफ़ी सारी रिवर्स आके आपकी मिलती हैं। चलिए मैप पे समझते हैं क्या सिग्निफिकेंस है आपका इस रिवर का, अलकनंदा रिवर जो आपकी है। यहाँ पे आप देखोगे ये आपका उत्तराखंड का मैप है। जो लोग उत्तराखंड से हैं प्लीज वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दो आपके लिए क्या सिग्निफिकेंस है ganga river का, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे थोड़ा सा आपका कॉम्प्लेक्स सा मैप दिख रहा होगा, बट इसको ईजी बनाते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम लेके चलते हैं अलकनंदा रिवर को। ये जो अलकनंदा रिवर आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है ये है आपकी अलकनंदा रिवर। इसका जो ओरिजिन प्लेस है वो है आपका सतोपंथ ग्लेशियर, ठीक है। और इसी के पास में जो है आपका केदारनाथ, थोड़ी सी दूर है, केदारनाथ का जो आपका टेम्पल है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो ये अब ये नीचे की तरफ जब आती है तो यहाँ पे इसमें बीच में एक जगह पड़ती है बद्रीनाथ की, जहाँ पे बद्रीनाथ टेम्पल आपको देखने को मिलेगा। और थोड़ा सा नीचे जब ये आएगी एक जगह पड़ती है विष्णु प्रयाग करके। इस जगह का सिग्निफिकेंस ये है, अलकनंदा रिवर के अंदर धौली गंगा नाम की एक रिवर आके मिलती है। वो कहाँ मिलती है वो आपको याद रखना है, विष्णु प्रयाग के अंदर देखने को मिलेगी। और जो ये रिवर है आपकी धौली गंगा, जहाँ से ये ओरिजिनेट होती है उससे थोड़ी सी दूर आपको नंदा देवी नेशनल पार्क आपको देखने को मिलेगा। तो याद रखना है जो नंदा देवी नेशनल पार्क है ये बिल्कुल बॉर्डर से सटा हुआ है आपका, जो तिब्बत वाला जो बॉर्डर है, ठीक है। उसके बाद अलकनंदा रिवर जो आगे बढ़ती है इस तरीके से, फिर अगली जगह जो आती है वो आती है आपकी नंद प्रयाग। कौन सी रिवर आके इसमें मिलती है अलकनंदा में, वो मिलती है आपकी नंदाकिनी रिवर, राइट। उसके बाद और थोड़ा सा ये आगे बढ़ती है, फिर आपका आता है कर्णप्रयाग, जिसके अंदर आपकी पिंडर रिवर जो है अलकनंदा के आ, आ, अंदर आके जो है मिल जाती है, ठीक है दोस्तों। चलिए उसके बाद फिर अपनी जर्नी कंटिन्यूस करती है अलकनंदा रिवर। देन आपकी एक जगह आती है रुद्रप्रयाग करके, आपने नाम सुना होगा रुद्रप्रयाग का, काफी न्यूज में रहता है, कई बार बादल वगैरह फटे हैं यहाँ पे। तो रुद्रप्रयाग के अंदर जो है अलकनंदा रिवर के अंदर आके मिलती है मंदाकिनी रिवर, जो कि केदारनाथ के पास से ओरिजिनेट होती है और आके यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। फिर थोड़ा सा और आगे बढ़ जाती है तो एक जगह आती है आपकी जिसका नाम है देवप्रयाग, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। Devprayag is very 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 important place, Sangam के नाम से भी इसको जाना जाता है। इसी जगह के बाद जो है, जो हम पूरा रिवर का ये जो मैप देख रहे हैं, गंगा जिसका नाम है, वो इसी जगह से जो है आपकी शुरुआत होती है, ठीक है। लेकिन अलकनंदा के अलावा जो आपकी दूसरी रिवर है, गंगोत्री से एक रिवर आपकी निकलती है जिसका नाम है आपका भागीरथी रिवर। ये नीचे की तरफ फ्लो करती है और आके जो है यहाँ पे नीचे जब आएगी यहाँ पे देवप्रयाग के अंदर आके अलकनंदा रिवर के साथ मिल जाती है। उसके बाद जो है यहाँ से जो रिवर आपकी बन के चलती है वो आपकी होती है ganga river. इससे पहले ये अलग अलग रिवर्स होती थी। एक इंपॉर्टेंट चीज इसमें ये है, भागीरथी रिवर के ऊपर एक इंपॉर्टेंट डैम है जिसका नाम है आपका Tehri Dam. और एक और डैम है छोटा सा जो लोकल कभी एग्जाम में उत्तराखंड वालों में आ जाता है, कोटेश्वर डैम के नाम से एक डैम और है, उसको भी आपको याद रखना है। बट मेन डैम जो है आपका Tehri Dam है। इससे पहले हम एक्सट्रीम्स का वीडियो पढ़ चुके हैं Tehri Dam का, वहाँ पे हमने डिस्कशन किया था। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ Tehri Dam का वो एक्सट्रीम फीचर क्या है इंडिया के पर्सपेक्टिव में, ठीक है। इसके बाद ये रिवर आगे चलती है जिसको हम ganga river बोलते हैं। सबसे पहले आपकी इंपॉर्टेंट सिटी आती है यहाँ पे ऋषिकेश। आप में से बहुत सारे बच्चे ऋषिकेश में राफ्टिंग करके आते होंगे या कैंपिंग के लिए जाते हैं वहाँ बहुत सारे लोग, योग नगरी भी जिसको बोला जाता है। तो ये आपकी वो सिटी है ऋषिकेश। और इसके नीचे जब आप आगे आओगे तो ganga river जो है प्लेन्स के अंदर आ जाती है, जिसको हम एंट्री पॉइंट जो होता है आपका वो है आपका हरिद्वार। हरिद्वार के बाद जो है वो प्लेन्स के अंदर आ जाएगी वो रिवर। और ये जितनी भी चीज़ें हमने अभी तक जगह डिस्कस की है ये सारी की सारी उत्तराखंड के अंदर है दोस्तों, ठीक है।
उसके बाद जब ये ऋषिकेश और हरिद्वार के बीच का जो एरिया है, साइड में एक एरिया पड़ता है, वहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, इसका नाम है Rajaji national park. Very very important, नाम याद रखना है, राजाजी नेशनल पार्क। ये जो है हाथियों के लिए बहुत फेमस है दोस्तों, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं मेन पूरी ganga river के बारे में। अभी तक हमने जो भी मैप देखा था, ये जो डिस्कशन किया था, ये जितना भी किया है वो सिर्फ इतने से हिस्से में है दोस्तों। ये वाली चीज़ का हमने डिस्कशन अभी तक किया है बस, ये पूरा का पूरा मैप है, ठीक है। बट डोंट वरी, पूरा का पूरा हम समझेंगे और इजीली इस बेस पे क्वेश्चन भी सॉल्व करके देखेंगे और इजीली आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व हो भी जाएंगे, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो यहाँ से आपकी ये जो ganga river है ये एंटर करती है आपका उत्तराखंड से यूपी के अंदर। तो ये जो रिवर अभी मैं मार्क कर रहा हूँ, ठीक है, ये आपकी ganga river है। सबसे पहला क्वेश्चन आपका आता है कि कौन कौन से स्टेट में जो है ganga river मेन जो है फ्लो करती है। तो याद रखना है, पहला उत्तराखंड है, फिर आपका उत्तर प्रदेश है, उसके बाद आपका है यहाँ पे बिहार, उसके बाद आपका यहाँ पे पश्चिम बंगाल और उसके बाद डायरेक्टली ये जो है बांग्लादेश के अंदर जाके मिल जाती है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि जो ganga river system है उसका रिवर बेसिन कितना बड़ा है, तो ये पूरा का पूरा जो एरिया है दोस्तों, ये जितना भी एरिया आप देख रहे हो, ये पूरा का पूरा एरिया जो है ganga का रिवर बेसिन है। याद रखना है, क्योंकि जितनी भी ट्रिब्यूटरीज ganga की हैं और उनकी भी जो ट्रिब्यूटरी है वो सब मिला के जो है आपका ganga river बेसिन बनाती है दोस्तों। इनमें से कौन कौन से स्टेट्स है अगर मोटा मोटा देखें तो सबसे पहला है यहाँ पे आपका उत्तराखंड, इधर आपका हिमाचल प्रदेश भी है, यहाँ से एक जो आपकी यमुना की जो ट्रिब्यूटरी है टोंस रिवर करके है, वो आपकी यहाँ पे आके यमुना के अंदर मिल जाती है। तो याद रखना है उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, हरियाणा के बाद आपका राजस्थान, राजस्थान के बाद यहाँ पे मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद इधर से छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार और आपका यहाँ पे आप देखोगे ये जो एरिया है आपका पश्चिम बंगाल, ये वाला, तो ये सारे के सारे स्टेट जो है ये पूरा ganga river बेसिन के नाम से जाना जाता है दोस्तों। इसके ऊपर क्वेश्चन ऑलरेडी आया हुआ है हाल फिलहाल के एग्जाम में एक, तो इसको याद रखना है आपको, ठीक है। चलो अब चलते हैं, एक एक ट्रिब्यूटरी को उठाते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पूरे इंडिया की सबसे लंबी ट्रिब्यूटरी के बारे में, जो कि है आपकी yamuna river. yamuna river जो है आपकी ganga river की मेन ट्रिब्यूटरी है दोस्तों। वैसे तो बहुत सारी है बट ये एक one of the main tributaries के अंदर आती है। आप एक चीज ये देखो, जब ये ganga river आपकी इस तरीके से फ्लो कर रही है तो मान के चलो ये ऐसे फ्लो कर रही है ganga river, ऊपर से जो भी रिवर इसके अंदर आके ऐसे मिल रही है, ठीक है, ये है आपकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी। कभी क्वेश्चन आपका आ जाता है कि लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी इनमें से कौन सी नहीं है, क्या क्या ऑप्शन देगा, दे देगा आपको घाघरा रिवर, गंडक, कोसी और नीचे से दे देगा केन रिवर। तो कंफ्यूज नहीं होना है। तो ऊपर से जो आ रही है ये सारे आपके लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं, नीचे से जो आके मिल रही है वो आपके सारी की सारी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज है दोस्तों, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज को, एक बार जल्दी से कवर कर देते हैं। अब देखिए ये रिवर अगर देखोगे ना, वैसे आप देखोगे तो कम से कम 20 पन्ने इसके ऊपर आप बना सकते हो, बट वो इतना रेलेवेंट नहीं है, ठीक है। हम मेन में डिस्कस करेंगे ट्रिब्यूटरीज के नाम और वो कहाँ से जो है ओरिजिन कौन से स्टेट में होता है, जगह भी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है।
तो सबसे पहले हम मेन जो ट्रिब्यूटरी है उनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे ये वाली जो ट्रिब्यूटरी दिख रही है ये है आपकी Ram ganga river. ये जो है आपकी उत्तराखंड से जो है निकलती है और ये जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो कि इंडिया का सबसे पुराना नेशनल पार्क है उसके थ्रू फ्लो करती है दोस्तों। और ये आके मिलती है कन्नौज के अंदर। ये यूपी में एक एरिया है कन्नौज, यहाँ पे जो है ganga river के अंदर आके जो है मिल जाती है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी हमारी है वो है आपके गोमती रिवर। ये आपको देख रहे हो यहाँ से आपकी गोमती रिवर है और ये आके जो है इस जगह वाराणसी से थोड़ा सा आगे आके जो है आपकी गंगा के अंदर मिल जाती है। गोमती रिवर का सिग्निफिकेंस ये है कि लखनऊ जो शहर है आपका वो गोमती रिवर के ऊपर है। कई बार क्वेश्चन में जो है आता है ये, तो इसको याद आपको रखना है, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो आपकी ट्रिब्यूटरी है वो है आपकी घाघरा रिवर। घाघरा रिवर जो है काफी बड़ी रिवर है लेंथ में, इसकी भी आगे फर्दर ट्रिब्यूटरीज है जैसे आपकी काली और शारदा रिवर है, उसके बाद सरयू नदी है आपकी, ये सब जो है घाघरा की ट्रिब्यूटरी है। और ये आके जो है पटना से थोड़ा सा पहले एक जगह है, यहाँ पे जो है आके मिल जाती है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आपकी जो ट्रिब्यूटरीज है वो है आपकी गंडक रिवर। ये जो है आपकी नेपाल हिमालय जो है आपके वहां से ओरिजिन होके ये आपकी पटना के पास आके मिल जाती है इसमें। इसके बाद आपकी आती है कोसी रिवर। कोसी रिवर जो आप देखोगे तिब्बत वाला जो एरिया है यहाँ से आती है आपकी और इस तरीके से बिहार में आके पश्चिम बंगाल के बॉर्डर से थोड़ा सा पहले जो है ganga river के अंदर ड्रेन करती है। फिर आपकी महानंदा रिवर। महानंदा रिवर जो है यहाँ से आपकी चलती है और आके farakka barrage से पहले जो है आपकी ड्रेन कर जाती है ganga river के अंदर। तो ये तो थी इंपॉर्टेंट सारी आपकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज। अब बात करते हैं राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज के बारे में दोस्तों, ठीक है। राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज की जब मैं बात करता हूँ तो सबसे पहली रिवर आती है आपकी yamuna रिवर, जिसका मैंने बताया था सबसे लंबी रिवर भी है, ठीक है। तो यहाँ से आपकी उत्तराखंड से ही यमुनोत्री ग्लेशियर है, वहां से निकलती है। इसकी एक ट्रिब्यूटरी टोंस रिवर आती है और यहाँ पे आके जो है इसकी मिल जाती है। इसके अंदर फिर एक इंपॉर्टेंट बैराज है जिसको हम ताजेवाला बैराज के नाम से जानते हैं। HCS और हरियाणा के जितने भी एग्जाम्स उसमें कई बार पूछते हैं ताजेवाला बैराज जो है वो कहाँ पे है, तो यमुनानगर डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है, याद रखना है। उसके बाद ये इस तरीके से आगे बढ़ती है तो इसके ऊपर इंपॉर्टेंट जो शहर है आपका वो है आगरा। ताजमहल जो है वो yamuna रिवर के ऊपर बना हुआ है, तो याद रखना है। फिर ये आगे प्रोसीड करती है इस तरीके से और आके जो है मिलती है आपकी प्रयागराज के अंदर, इलाहाबाद के अंदर जो है आपको देखने को मिलेगा इसका संगम यहाँ पे। इसकी कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरीज हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। पहली है आपकी चंबल रिवर जो कि मध्य प्रदेश के इंदौर का जो शहर है उसके पास से जो ओरिजिनेट होती है और इस तरीके से ऊपर बढ़ते हुए जो है आपकी जाती है और ये जाके मिलेगी इस जगह पे, ठीक है। इसके अंदर दो इंपॉर्टेंट डैम है दोस्तों जो एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं, याद रखना है। गांधी सागर डैम, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट है आपका राणा प्रताप सागर डैम, जिसके पास में आपको रावत भाटा न्यूक्लियर प्लांट पावर प्लांट भी राजस्थान के अंदर देखने को मिलेगा। तो ये दोनों ही डैम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इसकी एक ट्रिब्यूटरी है बानस रिवर, ठीक है। तो याद रखना है बानस रिवर जो है या बनास रिवर जो है आपकी राजस्थान से ओरिजिनेट होती है और आपकी चंबल रिवर की ट्रिब्यूटरी है दोस्तों। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है सिंध रिवर, ये भी आके जो है आपकी यमुना में यहाँ पे मिल जाएगी। फिर आपकी भोपाल के पास से एक रिवर ओरिजिनेट होती है जिसका नाम है बेतवा।
इस तरीके से जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, बेतवा रिवर यमुना रिवर में जाके मिल जाती है। फिर नेक्स्ट इसकी ट्रिब्यूटरी है केन रिवर, इस तरीके से। तो यहाँ पे जो है आप देखोगे केन रिवर जो है यमुना की ट्रिब्यूटरी और यहाँ पे आके मिलेगी। आपने एक नाम सुना होगा केन बेतवा प्रोजेक्ट, उसमें बेसिकली क्या हो रहा है, इन दोनों रिवर को जो है इंटरलिंक करके जो है इस तरीके से नहर बना रहे हैं ताकि पानी का जो है डिस्ट्रीब्यूशन सही से किया जा सके, ठीक है। उसके बाद ये रिवर अल्टीमेटली जाके आपकी इलाहाबाद या फिर प्रयागराज के अंदर मिल जाती है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। फिर ये रिवर आगे बढ़ती है तो इसकी जो है नेक्स्ट राइट बैंक ट्रिब्यूटरी जो आपकी आएंगी वो है आपकी सोन रिवर, अमरकंटक प्लेट्यू से निकलती है और इस तरीके से जाके आपकी पटना के पास में ganga river के अंदर जाके मिल जाती है। इधर से फिर आपकी एक अलग रिवर आती है रिहंद रिवर, जो कि आपकी सोन की ट्रिब्यूटरी है। आपको लग रहा होगा ना कि ये तो बहुत कंफ्यूजिंग सा है सर, क्या ही पढ़ा रहे हो, ठीक है, बट don't worry, दो तीन बार इस मैप को देखो, क्वेश्चन जब हम सॉल्व करेंगे ना, आई कैन गारंटी यू आपके सॉल्व हो जाएंगे, क्वेश्चन नहीं रुकेंगे आपके, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे तो रिहंद रिवर है जिसके ऊपर आपका एक डैम है जिसका नाम है रिहंद डैम। इसका दूसरा नाम क्या है, गोविंद बल्लभ पंत सागर नाम है इस डैम का दोस्तों, याद रखना है, ठीक है। इधर से फिर आपकी पटना के पास जो है ये तीनों की तीनों रिवर आके जो है मिल जाती हैं। नेक्स्ट आपकी इंपॉर्टेंट रिवर जो है ganga आगे बढ़ती है जब इस तरीके से, यहाँ पे एक बैराज पड़ता है farakka barrage, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बॉर्डर जो बीएसएफ का जो वो है क्या बोलते हैं बटालियंस होती हैं, वो स्पेशली इस बैराज के ऊपर डिप्लॉयड हैं, बहुत यहाँ पे बिजली भी बनती है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो है रिवर जो है बांग्लादेश के अंदर एंटर कर जाती है, तो यहाँ पे पानी का अच्छा यूटिलाइजेशन किया जाता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ इसकी एक जो ट्रिब्यूटरी है वो है आपकी हुगली रिवर, और हुगली रिवर की एक जो ट्रिब्यूटरी है आपकी वो है दामोदर रिवर, जिसके अंदर एक ट्रिब्यूटरी अलग से है बराकर रिवर इसको बोला जाता है, झारखंड की बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है आपकी। और इसी बराकर रिवर के ऊपर आपका एक डैम है, इसको मैथोन डैम बोलते हैं, याद रखना है कौन सी रिवर पे है, ये है आपका बराकर रिवर के ऊपर, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये आपको मैप समझ में आ गया होगा, राइट। चलिए आगे चलते हैं। तो अब तक जो आपने मैप देखा बहुत कंफ्यूजिंग सा हो गया हो दोस्तों, क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको थोड़ा सा क्विक होना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक माइंड मैप हमने डाला है अपनी मैप बुक के अंदर, जो ये बुक है इस तरीके से, इस बुक के अंदर ये माइंड मैप आपको देखने को मिलेगा। ये जो माइंड मैप है ये क्विक रिवीजन के लिए दोस्तों, अगर आप पूरे रिवर दोबारा से नहीं देखना चाहते हो कभी फ्यूचर में तो रिवाइज करने के लिए बेस्ट है, ठीक है। यहाँ पे आपका, यहाँ से ganga आपकी स्टार्ट होती है, गोमुख यहाँ पे लिखा हुआ है जो कि भागीरथी का ओरिजिन प्लेस है। यहाँ से चल के जो है पूरा का पूरा आपका एंड तक सुंदरबंस तक जो है हमने डाला है। इसमें जो जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो ट्रिब्यूटरी किस सिटी के पास में ganga river के अंदर मिलती है वो सारा डाटा इसमें डाला हुआ है। इसमें आपके इधर से आप देखोगे सारी रिवर्स, ऊपर वाली जो है आपकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज है, नीचे वाली आपकी जो है राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। सबसे पहले आपकी Ram ganga है, कन्नौज के पास आके मिल जाती है। yamuna जो है प्रयागराज के पास आके मिल जाती है। उसके बाद गोमती रिवर जो है वो आपके सैयदपुर वाराणसी के पास एक जगह है वहाँ पे आके मिलेगी। देन आपकी घाघरा रिवर जो छपरा बिहार के पास आके मिल जाएगी। देन आपकी सोन रिवर है पटना के पास मिल जाएगी। गंडक रिवर सोनपुर में मिल जाएगी आके। कोसी रिवर कुर्सेला में मिल जाएगी। महानंदा जो है आपकी साहिबगंज के पास आके ड्रेन होती है। उसके बाद जो है दामोदर रिवर है मालदा के पास आके ड्रेन हो जाती है। फिर आपका ये सुंदरबंस बन जाता है। तो इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हो। अब ये भी इतनी सारी रिवर्स हैं, यहाँ पे भी कंफ्यूजन आपको हो सकती है। तो उसको याद करने की जो एक ट्रिक है वो यहाँ पे है दोस्तों, इस तरीके से आप देख सकते हो, बहुत ईजी है, थोड़ा सा आपको माइंड लगाना है, ईजिली जो है आपको इसको याद कर सकते हो। ऊपर है आपकी लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी LBT, नीचे है आपकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, ठीक है। अब यहाँ पे देखो नीचे की पहले याद कर लेते हैं राइट बैंक वाली, तीन ही है मेन रिवर, यमुना, सोन और दामोदर, राइट। यमुना का आपका Y A S O D A Yashoda, Yamuna Son Damodar, Yashoda के नाम से आप इसको याद कर सकते हो। अब दिमाग में जो है इनको देखो, बहुत बार बच्चे ना ऐसे बोलते हैं कि सर हमें मैपिंग जो है याद नहीं होती। देखिए पहली बार अगर आप पढ़ के सोचो कि पूरी की पूरी याद हो जाएगी तो ऐसा कभी नहीं होगा, बट बिलीव मी दो तीन बार जब आप रिवाइज करोगे, अब देखो यहाँ पे यशोदा हो गया, अब मैं सब कुछ भूल के मैं जस्ट ये याद करने की कोशिश करता हूँ कि अच्छा यमुना रिवर हमने पढ़ी थी, यमुनोत्री से चली थी, उसके बाद जो है आपका वहाँ पे ताजेवाला बैराज था हरियाणा के अंदर, उसकी एक ट्रिब्यूटरी ऊपर से आके मिली थी हिमाचल प्रदेश के अंदर। इस तरीके से याद करने की कोशिश करो, खुद से बनाओ स्टोरी, ठीक है, तब जो है डेफिनेटली आप इस चीज़ को याद कर सकते हो। फिर इधर से देखो, अच्छा मध्य प्रदेश में थी चंबल रिवर थी एक इधर से, उसके बाद आपके बनास रिवर आके मिल गई, दो इंपॉर्टेंट डैम थे उसके ऊपर, याद नहीं आ रहा तो जाके दोबारा से देख लो, ठीक है। इस तरीके से पढ़ोगे, आई कैन गारंटी यू कभी जिंदगी में नहीं भूलोगे। इस पूरे मैप को ना अपने हाथ से बनाओ, वो छोड़ दो कि यार कौन से स्टेट में क्या सही बना रहा हूँ, छोड़ दो, लेकिन जस्ट एक रफ मैप जो है इस तरीके से तो आप बना ही सकते हो ना, इस तरीके से कि ये ganga river होगी, पहली ट्रिब्यूटरी Ram ganga, ऐसे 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 ऐसे, यहाँ से यमुना आ गई, यहाँ से सोन आ गई, यहाँ से आके दामोदर आ गई, ठीक है। इस तरीके से तो बना ही सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, राइट, ठीक है। तो नीचे आपका यशोदा हो गया, ऊपर आपका फोर जी के एम, इसका क्या मतलब है, four G kilometre. Four G हमने क्यों लगाया, चार बार जी है नाम में, ठीक है। ganga की ट्रिब्यूटरी है, पहला जी आपका Ram ganga का जी, दूसरा जी का गोमती, तीसरा जी का घाघरा और चौथा जी का गंडक, फोर जी, ठीक है। फिर आपकी कोसी और महानंदा, के से कोसी, एम से महानंदा, तो फोर जी किलोमीटर, इस तरीके से आप इनको याद कर सकते हो। ये कराने का पर्पज क्या है, बहुत क्वेश्चन ऐसे आएंगे, बोलेंगे आपको कि लेफ्ट से राइट बैंक ट्रिब्यूटरी लगाओ, ठीक है, या फिर आपको बोल देंगे ईस्ट से वेस्ट में जितने भी ट्रिब्यूटरी हैं वो सारी लगा दो, या बोल देंगे वेस्ट से ईस्ट में जितने भी ट्रिब्यूटरीज है वो लगा दो, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन इसमें आते हैं। यहाँ पे जो है ये प्लेस और ये इनके कॉन्फ्लुएंस ऑफ रिवर जो है दिए हुए हैं, ये आप एक बार पढ़ सकते हो, एग्जाम से पहले रिवाइज कर सकते हो इनको, ये मैपिंग बुक के अंदर का ही कंटेंट है सारा। चलो अब क्वेश्चंस लगाते हैं दोस्तों, ठीक है। अभी तक हमने जितना भी इस वीडियो में सीखा है उसी के बेसिस पे हम क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। एक दो क्वेश्चन थोड़ा सा बाहर से है ताकि आपको नॉलेज एनहेंस हो उसके, ठीक है। सबसे पहले मैथन प्रोजेक्ट, हमने पढ़ा था मैथन प्रोजेक्ट के बारे में, अगर आपको याद है तो। सलाल प्रोजेक्ट हमने नहीं पढ़ा, राणा प्रताप सागर प्रोजेक्ट पढ़ा है, tehri प्रोजेक्ट भी पढ़ा है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम देखेंगे मैथन प्रोजेक्ट। मैथन प्रोजेक्ट जो है आपका ए ऑप्शन आपका मिलेगा बराकर रिवर से, ये देखिए ये आ गया, ठीक है, ए का थ्री हो गया। सलाल का हमने पढ़ा नहीं है तो इसको अभी छोड़ देते हैं, ठीक है। दूसरा है राणा प्रताप सागर डैम प्रोजेक्ट, ये आपका सी का आपका वन हो गया, चंबल रिवर के ऊपर है, ठीक है। तीसरा आपका tehri प्रोजेक्ट, ये जो है आपका भागीरथी रिवर के ऊपर है, तो ए का थ्री, सी का वन और डी का टू, डी का टू, सी का वन और ए का थ्री, तो डी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट ऑप्शन हो गया यहाँ पे, ये ऑप्शन ठीक कर लेना। तो डी आंसर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो आपका सलाल प्रोजेक्ट है वो आपका चेनाब रिवर के ऊपर है, याद रखना है, ठीक है। Ganga water is being shared at Farakka with which of the following countries? किस कंट्री के साथ शेयर होता है? बांग्लादेश के साथ शेयर होता है, मैंने आपको बताया था। The canal carrying capacity of Farakka is 1997 CSC का क्वेश्चन है, जस्ट फैक्ट के लिए याद रख लो, 40,000 क्यूसेक है, कम ज़्यादा हो सकता है, कोई एग्जैक्ट डेटा नहीं है, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 19 CISF AC LDC exam का क्वेश्चन है। यहाँ पे एक जगह सिटी दी हुई है, एक जगह रिवर आपकी दी हुई है यहाँ पे, ठीक है। तो सबसे पहला ऑप्शन है आपका लखनऊ। लखनऊ हमने इस वीडियो में पढ़ा है, गोमती रिवर के ऊपर है आपका। नेक्स्ट है आपका जबलपुर। जबलपुर जो है नर्मदा रिवर के ऊपर पड़ता है दोस्तों, तो बी का ऑप्शन हो जाएगा आपका थ्री। सूरत जो है, सूरत पड़ता है आपका ताप्ती रिवर के ऊपर या फिर तापी रिवर के ऊपर, गुजरात के अंदर है। नेक्स्ट आपका डी पटना। पटना हमने ganga river के ऊपर पढ़ा था, तो ए का आपका फोर हो जाएगा, बी का आपका थ्री हो जाएगा। तो ए का फोर बी का थ्री, देखिए ये ऑप्शन नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, बी ऑप्शन जो है ये करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका the reservoir GB Pant Sagar is located on which river. CDS 2007 का क्वेश्चन है। जीबी पंत का मैंने आपको प्रॉपर बताया था, गो, गोविंद बल्लभ पंत सागर जो है रिहंद डैम के ऊपर जो है का नाम जो है दूसरा वो है आपका, तो Rihand will be the correct answer. इसी को जो है हम गोविंद बल्लभ पंत सागर के नाम से जानते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आपका अगेन रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज के बारे में बोला है। Ganga river, Indus river, Yamuna और गोदावरी। हमने इंडस और गोदावरी का नहीं पढ़ा बट स्टिल हम इस क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते हैं, क्या आएगा इसका आंसर। Ganga River की जो ट्रिब्यूटरी है वो कौन कौन सी है? गोमती और कोसी दिख रही है आपको, तो मार्क कर दो, ठीक है। yamuna रिवर की कौन कौन सी है? चंबल और केन है, इसको मार्क कर दो, यानी कि ए का फोर और सी का वन। देखो आंसर आ रहा है, ए का फोर और सी का वन, ये देखो बी ऑप्शन आपका आंसर निकल के आ गया, सिर्फ दो रिवर के उससे। देख रहे हो, इतने इजी क्वेश्चन आपके आते हैं। कौन से एग्जाम में? सीडीएस के एग्जाम में है। इंडस रिवर की कौन कौन सी है आपकी? चेनाब और सतलुज है। गोदावरी की आपकी वेनगंगा और इंद्रावती है दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट आपका consider the following river, NDA का क्वेश्चन है 2008 का दोस्तों। कौन कौन से ऑप्शन है? बेतवा, कोसी और गंडक रिवर तीन है आपके। क्या पूछा है इनमें? yamuna रिवर की ट्रिब्यूटरी कौन सी है? कोसी नहीं है दोस्तों, गंडक भी नहीं है, सिर्फ बेतवा है, ठीक है। One only will be the correct answer यहाँ पे। नेक्स्ट है which of the following states is a part of the Ganga basin? Himachal Pradesh, Sikkim, Assam और ओडिशा। असम का कोई लेना देना नहीं है, बहुत दूर है दोस्तों। ओडिशा का भी कोई लेना देना नहीं है, वहां से कोई रिवर जो है या ट्रिब्यूटरी उसके ओरिजिनेट नहीं होती है। सिक्किम से भी कोई नहीं होती है, सिक्किम के नीचे से एक होती है महानंदा, ठीक है, जो आपका पश्चिम बंगाल का जो ऊपर वाला हिस्सा है ना, वहां से होती है। उसके बाद हिमाचल प्रदेश से मैंने आपको बताया था टोंस रिवर जो है ट्रिब्यूटरी आपकी yamuna रिवर की, वो ओरिजिनेट होती है। करेक्ट आंसर इसका हिमाचल प्रदेश आएगा। Which of the following is not a tributary of river Ganga? Son, Mahananda, Teesta और शारदा, ठीक है। तीस्ता रिवर हमने लास्ट वीडियो में भी कवर किया था। तीस्ता रिवर जो है आपकी ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरी है, बाकी महानंदा, सोन और शारदा रिवर जो है इस वीडियो में हमने पढ़ा है, तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा सी ऑप्शन आएगा। Which of the following river is not a tributary of river Brahmaputra? Manas Brahmaputra की ट्रिब्यूटरी है, कामेंग भी है, सुबानसिरी भी है, महानंदा नहीं है। सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आएगा। रीजन बीइंग महानंदा हमने आज की वीडियो में पढ़ा था आपका, तो ये जो करेक्ट आंसर आएगा सी ऑप्शन आएगा यहाँ पे, ठीक है।
Which of the following is not a tributary of river Ganga, ये क्वेश्चन हो गया है दोस्तों ऊपर वाला, ठीक है। नीचे वाला क्वेश्चन है consider the following tributaries of river Ganga from east to west. Again सबसे पहले ये बनाना होता है ईस्ट वेस्ट और आपका ऊपर नॉर्थ और साउथ। ईस्ट से वेस्ट की हम तरफ चलेंगे तो आपको याद है कुछ नहीं करना, फोर जी के एम लिख लो, फोर जी के एम। यहाँ से महानंदा, यहाँ से कोसी। देखो महानंदा कोसी में से कोई है? इन दोनों में महानंदा कोसी से कोई भी नहीं है, ठीक है। तो आपका जो है यहाँ पे इसमें पहले आएगा कोसी, ठीक है, कोसी है आपका, यानी कि टू। ये ऑप्शन में थोड़ा सा वो लगाना याद नहीं रहे, इसमें वही है two one three four one two four three इस तरीके से आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका फोर जी, फोर जी कौन कौन सी थी? फोर जी से आपकी Ram ganga, गोमती, घाघरा और गंडक, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो नेक्स्ट कौन सी है, गंडक है, है इसमें गंडक बिल्कुल है जी। तो टू के बाद आपका हो गया वन। नेक्स्ट आपकी कौन सी है, आपकी घाघरा है, घाघरा है इसमें ऑप्शन थ्री और नेक्स्ट ऑप्शन फोर आपका। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन डालने इसमें भूल गए थोड़ा, सॉरी फॉर that. नेक्स्ट है which of the following river valley of India is under the influence of intensive gully erosion, ठीक है। चंबल के जो बीहड़ आपने सुने होंगे, चंबल रेवाइन आपने सुने होंगे, ये उसी का नतीजा है। वहां पे जो है मिट्टी का बहुत ज्यादा जो है आपको इरोजन देखने को मिलेगा, तो करेक्ट आंसर आएगा आपका Chambal. Gandhi Sagar dam is a part of which of the following, CSC 2005 का क्वेश्चन है, चंबल प्रोजेक्ट के नाम से इसको जानते हैं। Which of the following state has build the famous Gandhi Sagar across the Chambal river, तो मध्य प्रदेश के अंदर आपको गांधी सागर देखने को मिलेगा दोस्तों। नेक्स्ट है आपका Ranjit Sagar dam is on river Beas, Hirakud dam is on river Damodar, the reservoir Gandhi Sagar is on the river Chambal. Gandhi Sagar का हमने जस्ट अभी क्वेश्चन देखा, थर्ड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है यहाँ पे। हीराकुंड डैम जो है आपका, ये आपका दामोदर रिवर लिखा हुआ है, बट ये गलत है, दामोदर पे नहीं है, ये है आपका महानदी के ऊपर, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट काट दो, ये ऑप्शन हट जाएगा यहाँ से, ये ऑप्शन आपका हट जाएगा यहाँ से। फर्स्ट है आपका Ranjit Sagar dam is on Beas river, ये बिल्कुल सही बात है, तो वन एंड थ्री ऑप्शन जो है करेक्ट आपका ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। इंडस रिवर को जब हम नेक्स्ट रिवर करेंगे तब ये क्वेश्चन आप अच्छे से समझ पाओगे। नेक्स्ट आपका the river Son is a tributary of which river, Ganga river, very easy. Which of the following east flowing river is India has a rift valley due to down ramping. यहाँ पे जो है सिर्फ दामोदर रिवर जो है ये एक रिफ्ट वैली के अंदर बहती है दोस्तों। Damodar Valley Corporation is the first multipurpose river valley project of independent India, CSC 2004 में क्वेश्चन पूछा गया था। Damodar Valley project corporation include thermal and gas power station. इसमें जो है थर्मल और गैस पावर स्टेशन नहीं है दोस्तों, ये किसी और चीज़ के लिए बना है, वो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है दामोदर वैली का जो है क्या सिग्निफिकेंस है। तो इसमें वन ओनली जो है वो करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। The place located on the at the confluence of Alaknanda and Pindar river, CAPF 2013 का जो क्वेश्चन है यहाँ पे जो है आपका कर्णप्रयाग के अंदर है दोस्तों, ठीक है, अलकनंदा और Pindar river. D perform her train journey by the shortest route from Bengaluru to New Delhi, which of the following will she not cross while performing the journey. ये हमारा प्यारा भारत का मैप है, जस्ट एक ड्राइंग बनाने की कोशिश कर रहा हूँ।
ताकि आपको चीज़ें अच्छे समझ में आ सके इस तरीके से, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि कोई बंदा अपनी जर्नी शुरू कर रहा है, डी नाम है उसका, कहाँ से, बेंगलोर से, और कहाँ जाना है उसको, दिल्ली में जाना है यहाँ पे। तो इनमें से कौन सी रिवर ऐसी है जिसको क्रॉस नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे आपकी नदी आती है यहाँ पे, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी, इस तरीके से, ठीक है। तो ऑप्शन में देखो, और बीच में यहाँ पे फिर नर्मदा रिवर भी आती है मध्य प्रदेश के अंदर, तो नर्मदा को भी क्रॉस करेगा ये, गोदावरी को भी क्रॉस करेगा, कृष्णा को भी क्रॉस करेगा, यमुना रिवर को क्रॉस नहीं करेगा दोस्तों, ठीक है। ये देखिए ये पांच क्वेश्चन जो है, मैं आगे से हट जाता हूँ, अब देख लो एक बार। ये पांच क्वेश्चन सिर्फ यूपीएससी एग्जाम्स के हैं। इसके अलावा अगर मैं State PCS एग्जाम के इसमें क्वेश्चन डालूँ तो एटलीस्ट ये जो है टोटल 10 से 12 क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। यहाँ पे सभी क्वेश्चन में क्या पूछा है कि कौन सी रिवर कहाँ पे आके मिलती है। देखो अलकनंदा और Bhagirathi Devprayag, Alaknanda Bhagirathi Devprayag, C option. Rudraprayag is situated at the confluence of Alaknanda and which river, Mandakini river, ठीक है। Alaknanda and Bhagirathi Devprayag, Alaknanda and Bhagirathi Devprayag, ठीक है। चार क्वेश्चन अलकनंदा और भागीरथी पे पूछे हुए हैं, बताओ कौन कौन से एग्जाम है। सीआईएसएफ एसी एलडीसी एग्जाम में दो तीन बार आया है, एनडीए में भी पूछा गया है आपका, ठीक है। चलो इंपॉर्टेंट है, आने वाले एग्जाम्स में आ सकता है। अब देखो इसको समझाने का ना पर्पज क्या है ये वीडियोस बनाने का, वो ये है। अब ये क्वेश्चन देखो यार, जब आपका सीआईएसएफ के एग्जाम में कितनी बार आ चुका है, 2013 में आया है, 2021 में आया है, 2010 और 11 में भी आया है। आपको नहीं लगता आने वाले एग्जाम में सीआईएसएफ में आ सकता है? क्या आपको नहीं लगता कि सीडीएस एग्जाम में पूछ सकते हैं? क्या आपको नहीं लगता कि ये सीएपीएफ एग्जाम में भी पूछ सकते हैं? ठीक है, रेलेवेंट। चलिए दोस्तों देखते हैं next question. Match the list one with list two. River basin है यहाँ पे आपका, टाउन है आपका यहाँ पे, ठीक है। भागीरथी, अलकनंदा, नायार और गंगा, ठीक है। चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या ऑप्शन आपके होते हैं। भागीरथी जो है आपका, ये आपका उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ठीक है। गंगा जो है आपका ये आएगा इसका नरेंद्र नगर, ऋषिकेश से पहले जो है, एक पहले मतलब ऊपर की साइड जो है जब हम जाते हैं तो आपका नरेंद्र नगर पड़ता है। तो डी का टू हो जाएगा यहाँ पे और ए का आपका थ्री हो जाएगा, डी का टू ए का थ्री। देखो ये दोनों ही ऑप्शन आपके होंगे आंसर, इनमें से एक होगा दोनों में से। देन आपका आता है अलकनंदा रिवर, तो अलकनंदा रिवर जो है आपकी ये पड़ता है आपका लैंसडाउन लिखा हुआ है यहाँ पे। देखो ये थोड़ा सा मेरे भी नॉलेज में थोड़ा सा वो है क्योंकि नयार के बारे में मैंने नहीं सुना है, ठीक है। पौड़ी गढ़वाल का आप देखोगे तो इसका आएगा आपका नयार, नयार जो जगह है वो पौड़ी गढ़वाल वाले उसमें है, ठीक है। तो आप एक बार देख लेना इस तरीके का क्वेश्चन, ये जो है किसमें आया है, एनडीए के अंदर क्वेश्चन पूछा, तो ये टफ क्वेश्चन में से आएगा, ठीक है। इतना भी डिटेल में बेसिकली नहीं पढ़ते हैं बच्चे, बट स्टिल आ गया है तो आप देख लेना इसको। बट दो तीन क्वेश्चन के बेस पे, दो तीन स्टेटमेंट के बेस पे एटलीस्ट आप एक या दो ऑप्शन तक एलिमिनेट इजिली कर सकते हो, ठीक है। Which of the following Indian city is not located on a river bank, CDS 2019 का क्वेश्चन है दोस्तों। आगरा मैंने बताया था यमुना रिवर, रिवर के ऊपर है। उसके बाद भागलपुर हमने देखा था, उसके बाद आपका भोपाल और कानपुर दिए, तो भोपाल इसका करेक्ट आंसर होगा। रीजन बीइंग भोपाल जो है किसी रिवर पे नहीं है, भोपाल एक लेक के ऊपर बसा हुआ है दोस्तों, ठीक है, बड़ा तालाब के नाम से उसको जानते हैं।
भागलपुर और कानपुर जो है दोनों आपके ganga river के ऊपर है। On which of the following river is the Tehri hydro power complex located? तो Bhagirathi river. Which of the following river valley is associated with the production of coal? Alaknanda, Chambal और yamuna रिवर का कोयले से कोई लेना देना नहीं है। सोन का जो एरिया है वहां पे आपको बहुत सारा कोयला देखने को मिलेगा। Consider the following pair, tributary दी हुई है और मेन रिवर दी है। चंबल जो है नर्मदा की ट्रिब्यूटरी बताई हुई है, तो ये गलत हो गया, पहला ऑप्शन गलत निकाल दो। सोन रिवर जो है यमुना की ट्रिब्यूटरी बताया गया, ये भी निकाल दो। मानस रिवर जो है ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरी हमने कल ही जो है पुरानी जो वीडियो थी उसमें देखा था, तो थर्ड का आपका ऑप्शन हो जाएगा डी, तो D option will be the correct answer. तो ये था आज का वीडियो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा एफर्ट्स हमारे लगे हैं दोस्तों। तो till the time thank you so much for watching this video. और प्रैक्टिस के लिए आप मैपिंग बुक परचेज कर सकते हो, Flipkart पे अवेलेबल है, ऑफलाइन मार्केट में अवेलेबल है, और थोड़े दिन में पूरे पैन इंडिया में जो है आने वाली ये बुक हर बुक स्टोर पे आपको देखने को मिलेगी। तब तक जो है आप Flipkart और study funda app से इसको ऑर्डर कर सकते हो, बहुत ही प्यारी बुक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जो कि होगी आपकी इंडस रिवर सिस्टम के बारे में। Again very very important video, please इस सीरीज को प्यार दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। मैं देख रहा हूँ बहुत कम लोग आप में से हैं जो इस वीडियो को कंटिन्यूसली देखते हैं, एंड तक देखा कीजिए, पता चल जाता है। प्लीज़ आपके लिए ये सीरीज जो हम बना रहे हैं। Thank you so much, जय हिंद।